तो फ्रेंड्स ये चल रहा है हमारा सफर रास्ते में ये क्या स्टेट हाईवे है उसका भीव है साइड चाइड में गाउं पेड़ पोधे तो अभी मतलब पहले बहुत खराब होता था ये वाला जगा सब लेकिन आजकल बहुत अच्छा लगता है तो ये हमारा रोड है जहा से हम जा रहे हैं और बहुत सुन्दर न जा रहा है चारो तरफ जंगल आगे आगे भाई लोग जा रहे हैं और पेड़ पोधे खेत खल्यान बैल मतलब क्या बूलेंगे सब नेचर नेचरल जगा है तो नेचर से रिलेटेड ही बहुत अच्छा लगता है ऐसे गाउं सब मे जाना मतलब और ये पथर सब का घर तो आप बोलिये ही मतलब इतना सुन्दर घर बना है ना पथर उसे और इसके आगे नदी है और नदी में बीज है आपको दिखाऊंगी हम जब पहुंच जाएंगे तो और थोड़ा से दूर है बस और ये रहा नदी और यहां का पानी ब अगेरा तो देखी रहे होंगे ज़्यादा लंबा ब्रीज नहीं है छोटा ही है लेकिन बस है और हमारे डेस्टिनेशन है ये ब्रीज के खतम होने के थोड़ा आगे लेकिन हमें नदी ज़्यादा पसंद है डेस्टिनेशन भी पसंद है तो ये हम पहुंच जाने वाले हैं हाँ सुबह तो निकले थे, वीडियो हो नहीं पाया, इतना काम, इतना काम, इतना बीजी है, अभी यहाँ पे सब अटके हुए है, लाइन लेन पीछे से तीछे, और मैं इधर खड़ी हुए हूँ, और ये जगा पुरा मास्त है, हमारा काम खतम हो गया, सेंसेट भी हो गया, और हम जा रहे हैं अभी घर, रिटर्न, इधर पहाड है, सूरज दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है, सूरज डुब गया ना मसीले, पिस्तेदारी, निकलते हैं हम, हमें क्या मिला है, यहाँ पे पूरा, इधर से, इधर से, पूरा सनफ्लावर है, दिख नहीं रहा है, इधर, इधर, हम जाके आ गए हैं, और मत बूलिये, इतना बीजी दे है, फोन पकड़ने का भी टाइम नहीं है हाथ में, और कहते हैं ना कि जो, वो लम्हा सबसे ज़्यादा खुबसूरत होता है, जिस लम्हे को हम तस्वीरों में कैद करना भूल जाते हैं, लेकिन आज का खुबसूरत तो था ही दिन, लेकिन बहुत थक, कान वाला दिन था बहुत, तो अभी बस खाना बन रहा है, कितना बज़रा है, राप का नौ बज़रा है, खाना भी बन रहा है, और खाना खापी की बस सोर दाना है, तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं आपके साथ अगली वीडिय में तब तके ले, बाई बाई, सी यूू।